जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। आज का technojoy logy चैनल में आप सभी लोगों को स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे एक अपकमिंग स्मार्टफोन इन जुलाई महीने में जो एक स्मार्टफोन है, ये स्मार्टफोन कंफर्म आने वाला है इन्फिनिक्स वालों की तरफ से। तो वो स्मार्टफोन Infinix Note seven नाम से आ रहा है। स्टार्ट करने से पहले वीडियो का जो स्पॉन्सर है mall ninety one, उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं दोस्तों। ये जो mall ninety one अर्निंग वाला एप्लीकेशन है, आप लोग इससे बहुत सारा रुपया अर्न कर सकते हो। तो इसको अर्न करने के लिए सिंपली आप लोगों को प्ले स्टोर से इसको इंस्टॉल कर लेना पड़ेगा। बहुत ही सिंपल है इसका इंटरफेस। इंस्टॉल करने के बाद आप लोगों को इसके इंटरफेस में जाना है, आप लोगों को लॉगिन करना है और लॉगिन करते वक्त आप लोगों को जो हमारा रेफरल कोड है उसको भी डालना है। तो आप लोगों को दस रुपया का जो कैशबैक है वो भी मिल जाएगा वॉलेट में, और आप लोगों को इक्कीस एम कैश मिल जाएगा इसमें। और refer code मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया दोस्तों, refer code आप लोग यूज़ कीजिए तो आप लोगों को पैसा एग्जैक्टली मिलेगा। इंटरफेस देख लेते हैं। इसके इंटरफेस में आता है पहले वॉलेट, उसके बाद शॉपिंग नाम का एक दिया है वॉलेट में, और M points. M points basically दोस्तों आप कोई चीज़ अगर इसे खरीदते हो तो एम पॉइंट्स इससे आप लोग यूज़ कर सकते हो। और जो वॉलेट का पैसा है उसको भी आप लोग खरीदते वक्त, मतलब दोनों कुल मिला के आप लोग खरीद सकते हो। मॉल है उससे आप लोग सब खरीद सकते हो। स्क्रैच कार्ड पर डे का देता है, आप लोग स्क्रैच करके भी पैसा कमा सकते हो दोस्तों। तो बहुत अच्छी एप्लीकेशन है अर्निंग वाला, आप लोग इससे अर्न कर सकते हो बहुत सारा पैसा। डिस्क्रिप्शन के लिंक में मैं दे दूंगा इसका लिंक डाउनलोड करने का, और जो रेफरल कोड है आप लोग अगर उसको यूज़ करते हो तो आप लोगों को इंस्टेंट कैश मिल जाएगा दोस्तों। आज हम लोग Infinix Note seven के बारे में बात करेंगे दोस्तों। ये मोबाइल अपकमिंग है, जुलाई महीने में आप लोगों को ये देखने के लिए मिल जा सकता है इन्फिनिक्स कंपनी की तरफ से। तो ये मोबाइल प्रीमियम फील देता है, बहुत ही अच्छा मोबाइल है दिखने में। इसका स्पेसिफिकेशंस भी हम लोग आप लोगों को सब बताएंगे दोस्तों। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए, इसका कौन सा कौन सा स्पेसिफिकेशंस है वो हम लोग जान लेते हैं। पहले चलते हैं दोस्तों डिस्प्ले के बारे में। तो इस मोबाइल का डिस्प्ले बहुत ही बड़ा होने वाला है दोस्तों। जो डिस्प्ले है वो six point nine five inch का एच डी प्लस डिस्प्ले होने वाला है दोस्तों। और ये display seven twenty into one six four zero pixels का होने वाला है, जो कि एच डी प्लस डिस्प्ले होगा। बहुत बड़ा डिस्प्ले है दोस्तों, six point nine five inch का मतलब करीब करीब सात इंच का डिस्प्ले है, और ये बहुत ही बड़ा होगा। एक पंच होल कटआउट के साथ ये मोबाइल लॉन्च होगा। ये मोबाइल दिखने में तो बहुत ही टॉल है और हैंडी फील भी आप लोगों को बहुत अच्छा देगा, प्रीमियम होगा। और इसके बैक साइड के बारे में बात करते हैं दोस्तों। बैक साइड आप लोगों को पॉलीकार्बोनेट वाला मिलेगा, दिखने में बहुत ग्लॉसी फिनिशिंग देता है। और इसका पीछे वाला जो कटआउट है कैमरा का वो प्रीमियम लुकिंग देता है वन प्लस सेवन टी और सेवन प्रो की तरह। तो ये दिखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है, कूल लगता है। प्रोसेसर और स्टोरेज कैपेसिटी के बारे में हम लोग देख लेते हैं। पहले बात करते हैं इसका जो प्रोसेसर है उसके बारे में। इसका जो प्रोसेसर आएगा वो एक गेमिंग प्रोसेसर रहेगा। मीडियाटेक की तरफ से Helio G seventy S O C के साथ ये मोबाइल लॉन्च होगा, जो कि बहुत ही अच्छा गेमिंग प्रोसेसर है। अंततः बेंचमार्क स्कोर करीब करीब दो लाख पौने दो लाख के पास चला जाता है। ये तो एक बहुत ही अच्छा बात है। गेम आप लोग मक्खन की तरह खेल सकते हो, PUBG, Free Fire, Call of Duty बहुत ही अच्छा चलेगा इसमें। और दोस्तों स्टोरेज कैपेसिटी के बारे में बात करते हैं दोस्तों, one twenty eight G B default storage के साथ ये मोबाइल लॉन्च हुआ है और ट्रिपल कार्ड स्लॉट के साथ ये आता है। तो आप लोग इसका जो मेमोरी है वो आप लोग एक्स्ट्रा मेमोरी लगा के एक्सटर्नल कार्ड के साथ आप लोग इसका जो मेमोरी है उसको वन टेराबाइट तक इसको एक्सपांड कर सकते हो दोस्तों। ये एक बहुत ही बड़ी बात है, एक मोबाइल का स्टोरेज बहुत ही ज़रूरत होता है सबके लिए, तो वन टेराबाइट तक आप लोग इसको एक्सपांड कर सकते हो दोस्तों। कैमरा की तरफ तो कैमरा इसका बहुत ही अच्छा होने वाला है दोस्तों। कैमरा इसका राउंड कटआउट के साथ आ रहा है, जो कि वन प्लस सेवन टी में जैसा दिखाई दे रहा था कैमरा कटआउट वैसा ही आ रहा है। चार कैमरा इस पर रहेगा, जिसका मेन सेंसर रहेगा दोस्तों अड़तालीस मेगापिक्सल का, सैमसंग का है या सोनी का कुछ मालूम नहीं दोस्तों, फिर भी अड़तालीस मेगापिक्सल का है, बहुत ही अच्छा सेंसर है। और उसके साथ टू मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस रहेगा और टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर रहेगा। और जो चौथा कैमरा होगा वो लो लाइट सेंसर है, इसके बारे में कुछ मालूम नहीं कितना मेगापिक्सल का होगा। क्वाड एल ई डी फ्लैश के साथ ये मोबाइल लॉन्च होगा और थाउजेंड एट्टी पी में आप लोग full H D plus video इसमें रिकॉर्ड कर सकते हो दोस्तों। Portrait, beauty mode, H D R, panorama, time lapse और ए आई फीचर, और इसके साथ आप लोगों को सुपर स्टेडी मोड भी मिलता है, जिसके थ्रू आप लोग स्टेबलाइजेशन यूज कर सकते हो वीडियो में, तो वीडियो में कोई भी लैगिंग नहीं आएगा दोस्तों। बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट कैमरा इसका out of the box sixteen megapixel का आने वाला है, जो कि पंच होल कटआउट के साथ आ रहा है। एक छोटा सा पंच होल है, दिखने में भी अच्छा लगता है। तो सिक्सटीन मेगापिक्सल का इसका ए आई फ्रंट कैमरा अवेलेबल रहेगा। चलते हैं कनेक्टिविटी की तरफ। कनेक्टिविटी में आप लोगों को इसमें बहुत ही बढ़िया चीज़ मिलता है। आप लोगों को तो पहले इसमें वो वाईफाई का सपोर्ट मिलता है, वाईफाई कॉलिंग आप लोग इससे आराम से कर पाओगे। और वैसे भी वाईफाई हॉटस्पॉट और इंटरनेट शेयरिंग बहुत सारा ऑप्शन इसमें मिलता है आप लोगों को, आप लोग आराम से इंटरनेट को शेयर कर सकते हो। और dual four G VoLTE mode भी आप लोगों को इसमें मिल जाता है दोस्तों, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है। और ये डेडिकेटेड स्लॉट के साथ आता है, जो कि पहले भी मैंने बताया, तो आप लोग डुअल फोर जी इसमें आराम से यूज़ कर सकते हो। बैटरी की तरफ दोस्तों, तो ये स्मार्टफोन भी इन्फिनिक्स का अलग जो स्मार्टफोन है उसी के तरह पाँच हज़ार एम एच का बड़ा बैटरी लेके आ रहा है। लेकिन इसमें एक सस्पेंस है दोस्तों, जो सस्पेंस है ये मोबाइल इसका जो चार्जिंग पोर्ट है वो माइक्रो यू एस बी है, लेकिन सस्पेंस ऐसा है कि ये मोबाइल अठारह वाट का फास्ट चार्जिंग के साथ out of the box charger भी आपको बॉक्स में मिल जाएगा या आ रहा है। तो ये एक बहुत ही बड़ी बात है दोस्तों, कोई भी इन्फिनिक्स का मोबाइल अभी तक फास्ट चार्जर के साथ लॉन्च नहीं हुआ था, जो Infinix Note seven में दिखाई दे रहा है। तो आउट ऑफ the box आप लोगों को अठारह वाट का चार्जर इस मोबाइल में दिखने को मिल जाएगा। सॉफ्टवेयर वर्जन की तरफ तो software version out of the box ये एंड्रॉयड टेन पे लॉन्च होगा Infinix Note seven, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है दोस्तों। अभी तक इन्फिनिक्स के जितने भी मोबाइल है उन मोबाइल्स में out of the box Android nine Pie में लॉन्च होता था, तो ये mobile out of the box Android ten में लॉन्च होगा। और बताया जा रहा है कि डॉल्फिन ओएस के साथ ये मोबाइल लॉन्च हो रहा है। तो चीता ओएस जो था वो अभी थोड़ा पुराना हो गया है, तो जो नया लेटेस्ट डॉल्फिन ओएस है इन्फिनिक्स वालों का, उसी के साथ ये मोबाइल लॉन्च हो सकता है बताया जा रहा है। Infinix Note seven के कलर वेरिएंट के बारे में बात करते हैं दोस्तों। कलर वेरिएंट ये थ्री कलर्स में अवेलेबल रहेगा, जो कि वॉल्विया ब्लू, व्हाइट और ब्लू दोनों मिक्स रहेगा इसमें। दूसरे कलर है आर्थर ब्लैक नाम का और एक कलर आएगा इसमें, और फॉरेस्ट ग्रीन नाम का कलर आएगा। तो मेरा पर्सनली बोल्विया ब्लू जो व्हाइट और ब्लू कलर का वेरिएंट है वही अच्छा लगता है दिखने में। तो आप लोगों को कौन सा अच्छा लगेगा बताइए हम लोगों को कमेंट बॉक्स में। लास्ट और इसके प्राइस के बारे में बात करते हैं दोस्तों, तो इंडिया में इसका कुछ लॉन्च डेट का कंफर्म नहीं है। जो लॉन्च डेट बताया जा रहा है कि एक्सपेक्टेड है वो पच्चीस जुलाई का होगा। और इन्फिनिक्स वालों के तरफ से जितना तक हम लोग कन्वर्ट करके सोच सकते हैं कि इसका प्राइस आप लोगों को बारह हज़ार के करीब करीब दिखने के लिए मिल जाएगा, मतलब कि eleven thousand triple nine rupees में आप लोगों को ये मोबाइल इंडिया में मिल जा सकता है। तो देखते हैं दोस्तों जुलाई महीने में कितना जल्दी इन्फिनिक्स इस मोबाइल को ला लेता है इंडिया में। पाकिस्तान में और बांग्लादेश में दूसरी दूसरी जगह में ये मोबाइल लॉन्च हो गया है दोस्तों। इंडिया में आना बाकी है, फिलहाल लॉकडाउन चल रहा है दोस्तों। देखते हैं ऑनलाइन इवेंट के थ्रू इन्फिनिक्स वाले जुलाई महीने में Infinix Note seven को लॉन्च करते हैं कि नहीं करते हैं। वीडियो होता है यहाँ पे ही खत्म दोस्तों, आएंगे फिर से अच्छी वीडियो लेके। आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को मन से एक लाइक करना, शेयर करना वीडियो को, और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। नया चैनल है दोस्तों, सब्सक्राइब करने के बाद आप लोग बेल बटन को ज़रूर दबाइए ताकि आप लोगों को अच्छी अच्छी नोटिफिकेशंस हमारे सबसे पहले मिल जाए आप लोगों के पास।